नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. इस वीडियो में हम बात करेंगे Trent कंपनी के बारे में बात करेंगे जो कि रिटेल बिजनेस में है। तो ये स्टॉक में जिस हिसाब से करेक्शन चल रहा है, ये स्टॉक नहीं पूरे रिटेल बिजनेस में जो भी स्टॉक है सब में करेक्शन चल रहा है। डी मार्ट हुआ या अदानी विलमार हुआ, काफ़ी सारे स्टॉक में करेक्शन चल रहा है। तो अभी ये स्टॉक में हमें स्पेसिफिक Trent के बारे में बात करेंगे, ये स्टॉक में हमें क्या करके चलना चाहिए, कौन सा सपोर्ट लेवल को हमें वेट करना चाहिए बाइंग के लिए, या तो फिर कौन सा टारगेट रह सकता है, और कंपनी में फाइनेंशियली कैसे स्ट्रांग है कि नहीं है, पूरा ये डिटेल में बात करेंगे। ठीक है, वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पे पहली बार विजिट किए चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं video without wasting time. Friends, अगर बात करेंगे तो उससे पहले और एक वीडियो अपलोड किया हुआ है जो कि सनोफी इंडिया का, अगर आपके पोर्टफोलियो में स्टॉक है या तो फिर लेने की आप सोच रहे हैं तो वो वीडियो जाके जरूर देख सकते हैं। और अगर ये वीडियो आपने नहीं देखा है टॉप टेन स्टॉक वाला वीडियो, ये वीडियो जाके जरूर देख लीजिए। अगर आपके पोर्टफोलियो में स्टॉक है आपको बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। अगर बाइंग करना चाहते हैं, अभी का गिरावट में मौका उठाना, मौका ढूंढ रहे कि कौन से स्टॉक को अपने को लेके चलना चाहिए, तो ये जो टेन स्टॉक है ना बहुत फंडामेंटली स्ट्रांग है, ये सारे स्टॉक को आप बिल्कुल कंसिडर कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। यहाँ पर अगर कंपनी के बारे में बात करेंगे तो आज के दिन में 4.08% का गिरावट देखने को मिला है, जो कि 46 पॉइंट का गिरावट है। उसी के साथ में अगर हम बात करेंगे कंपनी का यहाँ पे डिलीवरी के बारे में, eight lakh seventy three thousand quantity trading हुआ है। इसमें डिलीवरी उठाया गया four lakh ten thousand quantity delivery उठाया गया, जो कि 53% का डिलीवरी है। ठीक है फ्रेंड्स, उसी के साथ में अगर कंपनी का स्टॉक का ऑल टाइम हाई की बात करेंगे तो यहाँ पे थर्टीन हंड्रेड फोर्टी सिक्स स्टॉक का ऑल टाइम हाई था। स्टॉक का अगर लो लो बात करेंगे फिफ्टी टू वीक लो का, जो कि सेवन फोर्टी टू पे फिफ्टी टू वीक लो है। उसी के साथ में अगर हम कंपनी में आज देखेंगे तो आज में निफ्टी में भी करेक्शन था। ठीक है, ऐसा नहीं कि निफ्टी भाग रहा है तो ये करेक्शन चल रहा है। ठीक है, तो निफ्टी में भी करेक्शन था। अगर हम बात करेंगे कंपनी का फंडामेंटल्स के बारे में, फंडामेंटल के बारे में अगर बात करेंगे कंपनी का, और एक काफ़ी सारे क्वारी था कि कंपनी में डेट ज़्यादा है तो ये स्टॉक को हम क्यों कंसिडर करेंगे, उसके पीछे का रीजन भी मैं आखिर में बताऊंगा। ठीक है, तो यहाँ पे अगर कंपनी के बारे में बात करेंगे थर्टी नाइन थाउजेंड करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है, जो कि लार्ज कैप स्टॉक है। और उसी के साथ में स्टॉक का पी अभी देखिए थ्री सेवेंटी वन पे स्टॉक का पी है। और कंपनी का अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे प्रमोटर के पास में थर्टी सेवन परसेंटेज प्रमोटर के पास में होल्डिंग है, और स्टॉक में तो प्रमोटर प्लेज जीरो है। और कंपनी करता क्या है, कंपनी का किस चीज़ में बिजनेस है, अगर कंपनी का बिजनेस के बारे में बात करेंगे, Trent is engaged in the retail to appeals food, footwear, accessories, toys and games, food, grocery, non food product. Company actual retail chain business में है। तो उसी के साथ में कंपनी का अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे रिटेल फॉर्मेट स्टोर जो है presently the company operate four hundred store under various retail concept. इसी में अगर आप देखेंगे यहाँ पे वेस्ट साइड के वन सेवेंटी स्टोर है, उसी के साथ में जूडियो में वन थर्टी थ्री स्टोर है, उसके साथ में स्टार मार्केट में सिक्सटी थ्री, सिक्सटी स्टोर्स है, इसे अलग अलग स्टोर्स है।
लेकिन कंपनी अगर आप देखेंगे किसका कंपनी है, टाटा ग्रुप की कंपनी है, ठीक है। तो Trent जो है टाटा ग्रुप की कंपनी है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे, और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, कंपनी का रिजल्ट के बारे में बात करेंगे। कंपनी का अगर रिजल्ट के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे मार्च क्वार्टर में सेल्स जो कंपनी का हुआ है तेरह सौ अट्ठाईस करोड़ का यहाँ पे सेल्स देखने को मिला है। तो सेल्स तो अगर हम बात करेंगे ईयर ऑन ईयर में एक अच्छा सा ग्रोथ देखने को मिला है, लेकिन अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर की वो अगर कंपैरिजन करेंगे तो यहाँ पे डिक्लाइन नजर आ रहा है। अगर हम यहाँ पे नेट प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे, कंपनी का नेट प्रॉफिट यहाँ पे 0.16 करोड़ है, मतलब इतना ज़्यादा नेट प्रॉफिट नहीं है। लेकिन ऑपरेटिंग प्रॉफिट के बारे में अगर बात करेंगे, यहाँ पे 125 करोड़ का कंपनी के पास में ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, ठीक है। उसी के साथ में यहाँ पे अगर हम बात करेंगे कंपनी का प्रॉफिट के बारे में, नेट प्रॉफिट यहाँ पे लास्ट चार क्वार्टर में 106 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। उसके साथ में कंपनी प्रॉफिटेबल बिल्कुल है, तो इसके लिए हमें पैनिक होने की जरूरत नहीं है। अगर हम सेल्स के बारे में बात करेंगे, 4400 करोड़ का अट्ठानवे करोड़ का सेल्स देखने को मिला है। उसी के साथ में बैलेंस शीट में जाने के बाद में यहाँ पे एक क्वेश्चन मार्क आ जाता है। कंपनी का अगर रिजर्व के बारे में बात करेंगे, रिजर्व हमेशा इंक्रीज होते जा रहा है, ये तो बहुत बढ़िया है। यहाँ पे 960 करोड़ का रिजर्व था, अभी आके 2328 करोड़ का कंपनी के रिजर्व हो चुका है। उसी के साथ में मेन जो क्वेश्चन मार्क है, यहाँ पे जो कंपनी का बोरोइंग था ओनली 300 करोड़ का कंपनी के पास में कॉन्स्टेंटली 300-400 करोड़ का बोरोइंग था, लेकिन अभी यहाँ पे 4700 करोड़ का बोरोइंग हो चुका है, जो कि डेट टू इक्विटी रेशियो में यहाँ पे 2.0 शो कर रहा है। तो ये पॉइंट क्या है, तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे कंपनी के पास में सी डब्ल्यू I P में कितना करोड़ पड़ा हुआ है, ओनली 105 करोड़ सी डब्ल्यू I P में है। उसी के साथ में अगर आप एक चीज़ को नोटिस करेंगे, कंपनी के पास में जो फिक्स एसेट होता है, ठीक है, जो कि कंपनी का फिक्स एसेट है, और उसी के साथ में फिक्स एसेट कितना पहले था, यहाँ पे तीन सत्ताईस सौ करोड़ था। कंपनी में एक्सपेंशन जरूर हुआ है क्योंकि 660 करोड़ में उसके बाद में यहाँ पे सत्ताईस सौ अड़तीस करोड़ हुआ, तो मतलब कंपनी में एक्सपेंशन हुआ है या तो फिर कंपनी ने अपना कैपेसिटी को इंक्रीज किया है, तभी तो यहाँ पे सत्ताईस सौ अड़तीस करोड़ यहाँ पे देखने को मिल रहा है। उसके साथ में यहाँ पे अगर देखेंगे तीन हजार चौवन करोड़ का देखने को मिला। उसी के साथ में अभी इस क्वार्टर में देखिए, इस क्वार्टर में जो बोरोइंग जो यहाँ पे बढ़ा है ना, तो उसका पीछे का रीजन यहाँ पे कंपनी ने अपना यहाँ पे फिक्स एसेट यहाँ पे इंक्रीज किया है अपने कैपेसिटी बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे 4600 करोड़ यहाँ पे ऐसे ही बढ़ गया है, तो मतलब यहाँ पे ये जो 1600 करोड़ का डायरेक्टली यहाँ पे ये जो शो कर रहा है, तो यहाँ से जो बोरोइंग हुआ है वो बोरोइंग यहाँ पे अपना कंपनी ने एक्सपेंशन में लगाया है, जो कि फिक्स एसेट को बढ़ाया है। तो ये बहुत बढ़िया पॉजिटिव साइन है, इसके लिए हमें कोई प्रॉब्लम लेने की मतलब इस, इसके लिए हमें पैनिक होने की जरूरत नहीं। उसके साथ में टाटा ग्रुप की कंपनी है, टाटा ग्रुप की कंपनी है, कितना ट्रस्टेड ब्रांड है आप सबको पता है। उसी के साथ में कंपनी का अगर हम बात करेंगे यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग के बारे में, प्रमोटर के पास में एक बढ़िया सा होल्डिंग है, 37% का होल्डिंग है। लेकिन उसके साथ में आप अगर देखेंगे ना, ये प्रमोटर और उसी के साथ में एफ I और उसके बाद में डी I I, ये जो तीनों का डाटा अगर हम निकाल देते हैं तो मतलब बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग हैंड में होल्डिंग है, ठीक है। तो यहाँ पे 37% है, उसी के साथ में एफ I के पास में एफ I भी वन टाइप ऑफ प्रमोटर, क्योंकि वो स्ट्रॉन्ग हैंड्स में होल्डिंग है। तो वहाँ पे स्ट्रॉन्ग हैंड्स में होल्डिंग है। तो उसी के साथ में डीआई के पास में भी होल्डिंग है। उसी के साथ में आप अगर एक चीज़ देखेंगे तो यहाँ पे पब्लिक के पास में, पब्लिक के पास में ओनली 1.5% का होल्डिंग है। तो मतलब यहाँ पे अगर हम रिटेल के बारे में बात करें, रिटेल के पास में मैक्सिमम मतलब बिलो 20% का होल्डिंग है, ठीक है। तो यहाँ पे रिटेल के पास में अगर हमारे, अगर हम किसी भी स्टॉक में अगर रिटेल के पास में देखते हैं अराउंड 40% या तो एबव 30% या तो फिर एबव 50% होता है, तो वहाँ पे थोड़ा सा पैनिक हो सकता है। लेकिन यहाँ पे रिटेल अगर वहाँ पे जो स्ट्रॉन्ग हैंड्स में होल्डिंग है, अगर 80% स्ट्रॉन्ग हैंड्स में होल्डिंग रहता है तो बाकी पब्लिक के पास में, रिटेल पब्लिक के पास में अगर 20% है तो फिर हमें पैनिक करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो लोग इतना बड़ा एनालिस्ट है तो वो, वो सारे अब बढ़िया सा रिसर्च करके अपना पोर्टफोलियो में ये सारे स्टॉक को लेके चलते हैं। जहाँ पे एफआईआई है, जहाँ पे उसी के साथ में इतना बड़ा बड़ा फंड हाउस यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किए हैं, तो हमें पैनिक करने की जरूरत नहीं है। मार्केट भले गिर रहा है सेंटीमेंट की वजह से। यहाँ पे अगर हम स्टॉक का यहाँ पे चार्ट पैटर्न के बारे में बात करेंगे, कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग है, लेकिन अगर हम बात करेंगे चार्ट पैटर्न के बारे में तो यहाँ पे कंपनी का जो आरएसआई है, स्टॉक चार्ट पे अगर हम देखते हैं, आरएसआई अभी 30 के पास में आ चुका है। देखिए इससे पहले 30 के पास में आया है, ऐसा बिल्कुल नहीं कि नहीं आया। यहाँ पे देखिए 30 के पास में एक बार आया था, यहाँ पे ठीक है एक साल पहले एक बार आया था 21 को। तो वो यहाँ पे अगर हम देखेंगे, यहाँ पे कोविड के टाइम पे भी एक बार आया था, कौन सा लेवल पे आरएसआई आया था, 22 के लेवल पे आया था, ठीक है। तो ये स्टॉक ना हमेशा जब आप एक चीज नजर देंगे तो यहाँ पे जब 200 डे मूविंग एवरेज के पास में जब आ जाता है ना, तो वहाँ पे एक्यूमुलेशन का जोन, जोन होता है, वहाँ पे बाइंग का जोन होता है। यहाँ पे कभी स्टॉक को एग्जिस्ट लेना जरूरत नहीं है, क्योंकि बहुत बड़ा Multibagger स्टॉक है। देखिए इसने कितना जबरदस्त रिटर्न दिया है। देखिए यहाँ पे 10 साल में 29% का सीएजीआर रिटर्न दिया है, 5 साल में 34% का सीएजीआर रिटर्न दिया है, और 3 साल में 44% का सीएजीआर रिटर्न दिया है, और 1 साल में 47% का रिटर्न दिया है। उसी के साथ में देखिए चार्ट पैटर्न कितना बेहतरीन चार्ट पैटर्न है, Multibagger स्टॉक है। इसका स्टॉक प्राइस पहले 2005 को अगर हम देखेंगे यहाँ पे छप्पन रुपए के पास में ट्रेडिंग होता था, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत बढ़िया से रिटर्न दिया है। उसी के साथ में अगर हम देखेंगे तो जिसने भी ये स्टॉक में 200 डे मूविंग एवरेज के पास में बाइंग किया है तो उसके लिए अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। सपोज हमने यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज के पास में बाइंग किया, उसके बाद में वहाँ पे करेक्शन आया, तो कोई बात नहीं। अगर वहाँ पे हमने बाई करने के बाद में 10-15% नीचे जाता है या तो फिर 20% नीचे आता है तो हमें बटम नहीं पता, लेकिन हम एवरेज जरूर कर सकते हैं। अगर मैंने यहाँ पे 3% इन्वेस्ट किया है स्टॉक में, ठीक है, उसके बाद में 15-20% का करेक्शन आया तो और एक बाइंग जोन पे 15% पे और एक मैं एवरेज कर सकता हूँ। यहाँ पे अगर 3% बाई किया तो यहाँ पे और 3% बाई कर सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है मुझे। लेकिन मुझे बॉटम ढूंढना नहीं है, अगर मैं बॉटम ढूंढूंगा तो बॉटम किसी को नहीं पता फ्रेंड्स, बी ऑनेस्ट। लेकिन अगर इस हिसाब से हम अगर बात करेंगे अभी ये स्टॉक में अगर आपको बाइंग करना है तो मेरे हिसाब से ये जो स्टॉक है आपको ये लेवल जरूर देखने को मिल सकता है। जिस हिसाब से मार्केट में थोड़ा सा सेंटीमेंट अभी नेगेटिव है, तो यहाँ पे मुझे लगता है ये जो जोन है ना, ये जोन पे आपको बिल्कुल बाय करना चाहिए, ठीक है। अगर आपके पोर्टफोलियो में तो होल्ड कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर बाइंग का अपॉर्चुनिटी आप ढूंढ रहे हैं तो यहाँ पे वन थाउजेंड का लेवल को जरूर इंतजार कीजिए। मैं क्यों बोल रहा हूँ उसके पीछे का रीजन देखिए। यहाँ पे कितना बार एक स्टॉक ने बहुत बार यहाँ पे सपोर्ट लिया, यहाँ पे भी लिया, यहाँ पे भी बहुत बार ये स्टॉक यहाँ पे आके सपोर्ट लिया, यहाँ पे भी एक बार सपोर्ट लिया, यहाँ पे भी सपोर्ट लिया। उसके साथ में ये टू हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज है, और आप अगर पुराना डाटा भी देखेंगे टू हंड्रेड डे मूविंग एवरेज को ब्रेक करके थोड़ा सा भी नीचे आता है तो यहाँ पे एक स्ट्रांग लेवल बन रहा है, ठीक है, स्ट्रांग सपोर्ट बन रहा है। यहाँ पे वन थाउजेंड लेवल तक अगर जरूर आ जाता है तो ये स्टॉक में आपको पोजीशन बनाना है। कितना परसेंटेज का करेक्शन हो सकता है, यहाँ से लेके एक एट टू नाइन परसेंटेज का करेक्शन हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। उसके साथ में अगर हम बात करेंगे शॉर्ट टर्म में क्या टारगेट हमें मिल सकता है, देखिए अगर हम स्टॉक में इसी लेवल पे बाइंग करते हैं, जो शॉर्ट टर्म का टारगेट है ये एक, एक वन मंथ में आपको अचीव हो सकता है। अगर वन मंथ में फिर भी अचीव नहीं होता है तो टू मंथ्स में अचीव हो जाएगा, क्योंकि आप पुराना ट्रैक रिकॉर्ड देखिए, यहाँ पे अगर किसने बाय किया है, यहाँ पे देखिए ट्वेंटी टू ट्वेंटी डेज में प्रॉफिट देखने को मिला, लेकिन आप बोलेंगे तो नहीं ऐसा कैसे हो सकता है, आप कैसे बोल सकते हो कि ये टारगेट आप हमें दो महीने में देखने को मिल सकता है। देखिए अक्टूबर में मार्केट से करेक्शन है, ठीक है, उसके बावजूद भी यहाँ पे कौन सा मंथ में, दिसंबर मंथ में भी अपना टारगेट अचीव कराया। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट इसका टारगेट अचीव कराया फोर्टी मतलब फोर्टी सिक्स डेज में, मीन्स टू मंथ्स। उसी के साथ में देखिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो जनवरी के मंथ में भी आया है, उसके बाद में भी मार्केट कंसोलिडेशन में था, उसके बावजूद भी ये टारगेट अचीव कराया है, ट्वेंटी परसेंट का टारगेट है, ठीक है। उसी के साथ में अगर आप यहाँ पे बाइंग करते हैं, मेरे हिसाब से टू मंथ्स में आपका टारगेट अचीव करा सकता है, ट्वेंटी परसेंट का गेन है। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए लेना चाहते हैं तो बिल्कुल ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। ये पहला टारगेट पर आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। और जो सेकंड टारगेट रहेगा फ्रेंड्स, आप अगर सेकंड टारगेट पे प्रॉफिट बुकिंग करना चाहते हैं तो अगर आप एक स्टॉक में एक साल के लिए टाइम दे सकते हैं, ये जो टारगेट है ना, सेकंड टारगेट भी बिल्कुल अचीव हो सकता है, जो कि सेकंड टारगेट आपका निकल करके आता है, देखिए फोर्टीन हंड्रेड टेन के पास में आपको सेकंड टारगेट पे प्रॉफिट बुकिंग करना है। क्यों मैं बोल रहा हूँ, उसके पीछे की रीजन बता रहा हूँ। देखिए यहाँ पे एक फोर्टी परसेंटेज का गेन है, एक साल लगेगा। यहाँ पे देखिए जब स्टॉक ऐसा ही कंसोलिडेशन जोन में कब कप बना के, मल्टीपल कप बना के जब चलता है ना, तो जब यहाँ से ब्रेकआउट होता है तो डायरेक्टली वो टारगेट जितना डेप्थ लिया है ना, तो उतना डेप्थ जरूर ये कवर करता है, ठीक है। तो इसी हिसाब से ये टारगेट तक आप जरूर रह सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया, वीडियो को जरूर लाइक कर सकते हैं, फ्रेंड्स के साथ में जरूर शेयर कर सकते हैं। अगर चैनल पे नया है, चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर सकते हैं। उसके साथ में अगर मेरे साथ में जुड़ना चाहते हैं, यहाँ पे व्हाट्सअप का नंबर दिया हुआ है, आप मेरे साथ व्हाट्सअप में भी बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ में।